नमस्कार साथियों, नानक क्लासेज यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे 21 और 22 अप्रैल 2024 के जितने भी most important Rajasthan current affairs के क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि सुबह करंट की क्लास देते हैं और अब यहाँ पे आपको रिवीजन, एक क्विक रिवीजन मिलता है। जो भी सुबह पाँच से छः क्वेश्चन होते हैं उनको शाम के टाइम और रिवीजन कर लेते हैं। सुबह करंट का रिवीजन किया, शाम को सोते वक्त, खाना खाते वक्त एक बार रिवीजन और हो जाता है, तो पूरे दिन का करंट अपने माइंड में हो जाता है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये जो नया चैनल है Nanak Classes SHIV SIR नाम से है, नया चैनल है, तो इसको सब्सक्राइब कर लो ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। तो किस प्रकार के क्वेश्चन है, सबसे पहले आज 22 अप्रैल है और 22 अप्रैल हम विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाते हैं, तो उसकी सबसे पहले हार्दिक शुभकामनाएं। पृथ्वी को, पर्यावरण, ये वातावरण जो लगातार प्रदूषित होता जा रहा है उसको हमें बचाना है। तो पृथ्वी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और एक और बता देता हूँ, जो भी विद्यार्थी नानक क्लासेस से जुड़ा है और जो भी परीक्षा की तैयारी कर रहा है, Current affairs एक मुख्य बिंदु होता है और उसके लिए हमारी टाइम टू टाइम पुस्तक आती रहती है। अभी त्रैमासिक पुस्तक आ चुकी है, बाजार में उपलब्ध है, ऑनलाइन ऑफलाइन। ये पुस्तक आप आपके हाथ में होनी चाहिए, सभी विद्यार्थियों के हाथ में। तो करें आज की क्लास। पहला प्रश्न आपके सामने, उदयपुर में आयोजित ऑल इंडिया इंटरजोनल महिला हैंडबॉल स्पर्धा का खिताब किस टीम ने जीता? कुछ दिन पहले मैंने आपको ये बताया था कि ऑल इंडिया इंटरजोनल महिला हैंडबॉल स्पर्धा का आयोजन कहाँ किया जा रहा है, तो उसका उत्तर हमने उदयपुर पढ़ा था। अब ये चैंपियनशिप हो चुकी है और इसका खिताब किसने जीता है? Rajasthan विश्वविद्यालय जयपुर ने, Rajasthan विद्यापीठ जय उदयपुर ने, वनस्थली विद्यापीठ टोंक ने, या फिर बिट्स पिलानी झुंझुनू ने? किसने जीता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Rajasthan विद्यापीठ उदयपुर। और इसमें उपविजेता कौन रहा है? Rajasthan विश्वविद्यालय। उपविजेता Rajasthan विश्वविद्यालय जयपुर, जबकि विजेता रहा Rajasthan विद्यापीठ उदयपुर। ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है। वनस्थली विद्यापीठ टोंक जिसे राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार मिल चुका है, और बिट्स पिलानी झुंझुनू के अंदर। दूसरा प्रश्न हमने क्या पढ़ा, जापान के सहयोग से जेतपुरा, कुंडिया खाल, अनवासा, मोतीपुरा बांधों का जीर्णोद्धार करवाया जाएगा, यह किस जिले के अंदर है? अब ये नए बांध आपने बहुत कम सुने होंगे। जेतपुरा, कुंडिया खाल, अनवासा, मोतीपुरा, इन बांधों का जीर्णोद्धार करवाया जाएगा। किसके सहयोग से करवाया जाएगा? जापान के सहयोग से होगा। ये बांध किस जिले में है? जयपुर, भीलवाड़ा, कोटा या फिर सिरोही। किस जिले के अंदर है? भीलवाड़ा के अंदर है। अब भीलवाड़ा की बात आए तो एक तो भीलवाड़ा के अंदर ताजा ताजा बात याद रखनी है, जानकीलाल भांड।
जानकीलाल भांड को क्यों याद रखना है? यह है बहुरूपिया कलाकार, बहरूपिया कलाकार है, बहुत सारे रूप धारण कर सकते हैं। ये इनकी अंतर्राष्ट्रीय ख्याति इतनी बड़ी है कि 2024 का इन्हें पद्मश्री प्रदान किया गया है। किसको? जानकीलाल भांड को। दूसरा भीलवाड़ा की बात करें तो यहां से एक जिला अलग हुआ है जिसका नाम है शाहपुरा। यहां से एक जिला अलग हुआ है जिसका नाम है शाहपुरा। और एक भीलवाड़ा का एक स्थान याद रखना सोनियाना, सोनियाना स्थान रखना, जहां एशिया की सबसे बड़ी ग्लास फैक्ट्री का निर्माण किया जाएगा। ये तीन चीजें आपको भीलवाड़ा की याद रखनी है। अगला प्रश्न देखो, इंडिया बुक का रिकॉर्ड में दर्ज, इंडिया बुक ऑफ ऑफ है यहाँ पे, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज देश का पहला हस्त निर्मित कल्प वृक्ष वाला मंदिर कहाँ स्थित है? हाथों से निर्मित। कुछ दिन पहले आपने देखा होगा एक तस्वीर टेलीग्राम पर और एक वायरल थी, ठीक है, एक वायरल थी, सारी की सारी जो बोतलें होती है प्लास्टिक की बोतलें, उसे ऊंट बनाया गया था, देखा होगा, नवाचार देखा होगा अलग अलग। उसी प्रकार हाथों से निर्मित एक कल्प वृक्ष बनाया गया है, वो कल्प वृक्ष वाला मंदिर कहाँ स्थित है? वो भी भीलवाड़ा के अंदर है। ए, एक आपने याद रखना, कल्प वृक्ष मेला कहाँ लगता है? कल्प वृक्ष मेला कहाँ लगता है? सावन अमावस्या को लगता है मांगलियावास, मांगलिया वास अजमेर में, मांगलियावास अजमेर में सावन अमावस्या को वृक्ष मेला लगता है, सबसे प्राचीन, ये याद रखना है। और हस्त निर्मित हस्त कल्प वृक्ष वाला मंदिर कहाँ पे? भीलवाड़ा के अंदर, याद रह जाइए, इंपॉर्टेंट प्रश्न। कर्मचारी राज्य बीमा निगम ई एस आई सी द्वारा Rajasthan के किस जिले में एक उप क्षेत्रीय कार्यालय स्थापित किया जाएगा? देखो, कर्मचारियों के लिए बीमा अलग अलग कवर एजेंसियां होती है, जैसे एल आई सी है, एन आई सी है, उस प्रकार की बहुत सारी इंश्योरेंस कंपनियां होती है। उसी की टाइप कर्मचारी राज्य बीमा निगम है। इसने अलवर में Rajasthan के अंदर एक उप क्षेत्रीय कार्यालय खोला है। इस अलवर से क्या होगा कि अलवर, भरतपुर, खेतड़, तिजारा, बहरोड, बहरोड है, डीग है, इन क्षेत्रों के अंदर जहां श्रमिक हैं उनको फायदा मिलेगा। शहरी रोजगार गारंटी योजना को राज्य सरकार द्वारा सभी बयालीस नगर परिषदों में शुरू की जा रही है। इसकी शुरुआत किस वर्ष हुई थी? दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस। अब है क्या, याद करो, नौ सितंबर दो हज़ार बाईस की बात है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, शहरी रोजगार गारंटी योजना शुरू की थी, याद होगा। और ऐसा करने वाला देश का पहला ऐसा राज्य था। इतनी बड़ी मनरेगा के तहत, मनरेगा में कभी भी प्रश्न आ जाए, मनरेगा सिर्फ ग्रा, ग्रामीण क्षेत्र की थी। इसी के तर्ज पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 9 सितंबर 2022 को जयपुर से इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत की, जिसमें 100 दिन का रोजगार मिल रहा था और इसे बढ़ाकर 125 दिन किया भी इसमें भी मिलेगा। और इसमें लाभान्वित थे 18 से 60 वर्ष के आयु वर्ग के श्रमिक, ये शामिल था। अब क्या हुआ, जैसे ही सरकार ने नए जिले बनाए, जिले तो बना दिए और टोटल 50 जिले हो गए। 50 जिले बनाने के साथ साथ 11 नगर निगम हो गए। कितने? 11 नगर निगम हो गए। और सरकार ने कहा अब नगर परिषद भी तो बढ़ेंगे। और सरकार ने बहुत सारी ग्राम पंचायतों को, जैसे दुद्दू ग्राम पंचायत से जिला वगैरह नगर पालिका बना दी, ऐसे करके बहुत सारी नगर परिषद बना दी, दुद्दू को नगर परिषद बना दी, अनूपगढ़ को नगर परिषद बना दी, बहुत सारों को। तो ऐसे करके बयालीस नगर परिषद हो गई। अब समस्या ये होगी कि सरकार ने जिले बनाने के बाद ये योजना रोक दी कि कहाँ चलाएं और कहाँ नहीं चलाएं। जो ग्राम पंचायत वाला साइड था वहां नरेगा भी बंद होगी, यानी मनरेगा भी बंद होगी, और ये योजना तो पहले नहीं थी। अब इस सरकार ने वापस इसको शुरू कर दिया। अब सरकार के आंकड़ों के अनुसार बयालीस नगर परिषद में ये, अब देखो ये भाजपा सरकार है तो सीधी सी बात है, इंदिरा गांधी का नाम तो आएगा ही नहीं। इन्होंने सीधा चला दिया शहरी रोजगार गारंटी योजना, जो किस वर्ष चली थी? 9 सितंबर 2022 को चली। ये आपको याद रखना है, यहां से कोई भी प्रश्न आ सकता है। आज से तीन साल पहले कोई योजना चली है, उसको चेंज कर दिया, अब वो नहीं होगी। कारण कि देखो ये योजना 9 सितंबर 2022 को चली इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना के नाम से, अब चल गई ये शहरी रोजगार गारंटी योजना के नाम से। इसलिए योजना कभी पुरानी नहीं होती है, उसमें डाटा चेंज किया जा सकता है, दिन चेंज किए जा सकते हैं, कुछ परिवर्तन करके नए सिरे से इसको लागू किया जा सकता है। 2019 में शुरू प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में केंद्र और राज्य सरकार की वित्तीय हिस्सेदारी कितनी? फिक्स प्रश्न आता है। अब देखो ये नई हो गई, अपने राजस्थान सरकार के लिए नई होगी, कारण चली तो थे ये 24 फरवरी 2019 को, और केंद्र सरकार इसमें छह हजार रुपये दे रही है। कितनी किस्तों में? तीन किस्तों में, तीन इंटू दो हजार दे रही है। पहले इसमें सीमांत किसान और ये किसान थे, अब कोई भी किसान हो, कोई भी किसान हो जिसके जमीन नाम है, उसको तीन किस्तों में दो दो हजार रुपए की छह हजार रुपये राशि दी जा रही। अब बात आती है कि 2019 में शुरू, इसमें केंद्र और राज्य का हिस्सा कितना है, तो ध्यान रखना ओनली केंद्र सरकार है, 100% केंद्र सरकार का हिस्सा है, केंद्रीय कृषि मंत्रालय इसको चला रहा है। और राजस्थान सरकार ने इसमें एक नवाचार करते हुए बजट 2024-25 में छह हजार रुपए की जगह आठ हजार रुपए देने की घोषणा की है। तो हमारे राजस्थान के लिए ये योजना ताजा हो गई, 19 वाली 24 में ताजा होगी। ऐसे ताजा होती है कि छह हजार की जगह हम आठ हजार देंगे, अब पूछ लेगा एग्जामिनर, बोले आपको, आप इतने कितने सुंदर हो, कितने अच्छे हो कि छह हज़ार की जगह आठ हज़ार दे रहे हैं, बताओ कब योजना शुरू हुई थी, इसमें सरकार का हिस्सा कितना है। ठीक है, तो अपने माता पिता जो किसान है उनको ये राशि आती है, अभी आठ हज़ार आएगी। हमसे ये पूछेंगे, बोले आपके हाथ कुछ आए ना आए, आप बताओ किसकी है, केंद्र सरकार की सौ प्रतिशत। चौबीस फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री ने स्टार्ट की थी। ऐसे इस चीज को याद रखना है, ठीक है। और ये टेस्ट सीरीज है NANAK CLASSES App के अंदर चल रही है, आप ज्वाइन करो। जनवरी से दिसंबर 2024 डेली वीकली मंथली क्लास मिल रही है, तो निरंतर अध्ययन करो, अच्छे तरीके से पढ़ो। और ये NANAK CLASSES SHIV SIR YouTube channel है, इसको सब्सक्राइब कर लो ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय Rajasthan.